नमस्कार साथियों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज है 7 मार्च 2024 और 7 मार्च 2024 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं आज उनका हम डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज अपने पढ़ेंगे पटना में खुला भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर, दुबई के अंदर world first jet suit race का आयोजन किया गया और रक्षा मंत्री ने नेवल वॉर कॉलेज गोवा में चोल भवन का उद्घाटन किया। इनकी आज हम चर्चा करेंगे पूरे लेटेस्ट न्यूज के साथ में। डेली आपको 7 बजे पूरे फैक्ट के साथ में ये Current affairs की क्लास मिलती है। तो सारे विद्यार्थी एक बार सेशन को लाइक शेयर करेंगे और जो साथी हमारे इस चैनल पर नहीं है तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके पास लगे बेल आइकन का घंटा दबाएं ताकि हम जैसे वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। सभी साथियों को गुड मॉर्निंग, सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। सबसे पहले हम कल के क्वेश्चनों को रिवाइज कर लेते हैं। हाल ही में ईरान के इमर्जिंग उपग्रह पारस वन को अंतरिक्ष में किसने लॉन्च किया? तो रूस ने। प्रो कबड्डी लीग के 10वें संस्करण का चैंपियन कौन बना? तो पुनेरी पलटन। I N A Jatayu का उद्घाटन किस केंद्र शासित प्रदेश में होगा? तो लक्षद्वीप में। कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान की शुरुआत करेगी? तो यूपी की सरकार। किसने अदिति योजना की शुरुआत की? तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। हाल में ब्रजेश मेहरोत्रा किस राज्य के नए मुख्य सचिव बने? तो बिहार के। हाल में स्पीड पेट्रोल के लिए बीपीसीएल ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो नीरज चोपड़ा को। किस आईआईटी ने 4 दिवसीय अखिल भारतीय अनुसंधान विद्वान शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी की? तो आईआईटी मद्रास ने। केंद्र ने केंद्र के भारत म्यांमार सीमा पर बाड़ लगाने और एफएमआर को निरस्त करने के खिलाफ किसने प्रस्ताव पारित किया? तो नागालैंड और मिजोरम की विधानसभाओं के द्वारा ये निरस्त करने का प्रस्ताव पारित किया गया। तो ये थे कल के क्वेश्चनों का रिवाइज हमने कर लिया। और जो मैं आपको इसी तरह जो यहाँ पे आपको वन लाइनर रिवाइज करवाता हूँ, ये डेली आपको शाम को टेलीग्राम पर भी वन लाइनर में क्वेश्चन है डाल देता हूँ ताकि आपको वहीं पर भी दोबारा रिवाइज हो जाएगा। तो इसके अलावा अपनी टेस्ट भी आपको डेली मिल रहे हैं, लाइव टेस्ट मिल रहा है। इसके अलावा वीकली टेस्ट भी मिल गया, संडे के दिन वीकली टेस्ट मिल जाता है। और पूरा मंथ कंप्लीट होने के बाद में जैसे अभी फरवरी मंथ का आपको टेस्ट मिल गया और फरवरी मंथ की पीडीएफ भी अपलोड है हो चुकी है, जिसका आपने प्रिंट निकाल के आप बढ़िया तरीके से जो है अध्ययन कर सकते हो। और इसके अलावा अपनी फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता की टेस्ट सीरीज चल रही है, इंडियन पॉलिटी की चल रही है और इसके अलावा एलडीसी की है स्पेशल भारत और राजस्थान, और इसके अलावा असिस्टेंट लोको पायलट के लिए भी चल रही है। और कोई साथी एनसीईआरटी बुक की लेना चाहे तो वो है जनरल साइंस की टेस्ट सीरीज है। जनरल साइंस के अंदर लगभग सारे टेस्ट आ गए।
2023 की कोई साथी लेना चाहे तो वो भी ले सकता है। Rajasthan police कांस्टेबल है, Rpsc आरएसएम द्वारा पूछे गए ओल्ड क्वेश्चनों की टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। तो सारे विद्यार्थी सभी इन टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन करके आपका करंट एकदम मजबूत होता जाएगा, क्योंकि आजकल एग्जाम में आपको पता है करंट जिसका तैयार है वो लगभग एग्जाम को क्वालिफाई करता है। तो स्टार्ट करें आज की क्लास। एक बार सारे विद्यार्थी सेशन को लाइक शेयर करेंगे। पहला क्वेश्चन देखो आपके सामने, हाल ही में गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा बना है? हाल ही में गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बनाने वाला दुनिया का पहला देश बना है फ्रांस देश। ऑप्शन नंबर सी कौन सा बन गया? फ्रांस देश है, उसने गर्भपात को संवैधानिक अधिकार बना दिया है, बनाने की मंजूरी भी दे दी और ऐसा करने वाला ये दुनिया का पहला देश बन गया है। देखो ये है फ्रांस की संसद ने गर्भपात को महिलाओं का संवैधानिक अधिकार बनाने को मंजूरी दे दी है। उन्होंने कहा कि इस बिल के पक्ष में 780 और विरोध में केवल बेहतर वोट पड़े, यानी कि बेहतर वोट उन्होंने कहा भी इसको असंवैधानिक अधिकार माना जाए और 780 वोट इनकी तरफ थे भी इसको गर्भपात को महिलाओं का संवैधानिक अधिकार है बनाने के लिए मंजूरी दे दें, इसलिए मंजूरी दे दी। और फ्रांस में ये 1974 से गर्भपात का कानूनी अधिकार है। हालांकि अब फ्रांस पहला देश बन गया जहां महिलाओं को गर्भपात का संवैधानिक अधिकार है मिला है। ये 1974 में गर्भपात का कानूनी अधिकार था, लेकिन अब ये दुनिया के अंदर पहला देश है बन गया। हाल ही में स्टेनलेस स्टील क्षेत्र में देश का पहला हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ प्रारंभ हुआ है? हाल ही में स्टेनलेस स्टील क्षेत्र में देश का पहला हरित हाइड्रोजन संयंत्र कहाँ प्रारंभ हुआ? ये हुआ है हरियाणा के हिसार शहर में। कहाँ पर है? हरियाणा के अंदर है हिसार, वहां पर ये स्टेनलेस स्टील क्षेत्र के अंदर है देश का पहला ये हरित हाइड्रोजन संयंत्र प्रारंभ हो चुका है। तो ये केंद्रीय इस्पात और नागरिक उड्डयन मंत्री हैं अपने श्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया ने 4 मार्च 2024 को जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड, कौन सी है? 4 मार्च 2024 को जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड हिसार में स्थित स्टेनलेस स्टील सेक्टर में भारत के पहले ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट का उद्घाटन किया है। इतना पॉइंट आपको याद रखना है। अभी ज्योतिरादित्य एम सिंधिया है, उनके द्वारा हिसार के अंदर क्या है भारत का पहला ये ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट का उद्घाटन किया गया। कब है? 4 मार्च को।
नेक्स्ट देखो, हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खुला है? हाल ही में किस राज्य के अंदर भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खुला? ये खुला है बिहार की राजधानी पटना के अंदर। कहां पर खुला है? बिहार की राजधानी है पटना, वहां पर ये भारत का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खुल चुका है। ये तस्वीर में आप देख सकते हो, ये है डॉल्फिन रिसर्च। तो ये बिहार के सीएम है नीतीश कुमार ने पटना में भारत के पहले डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है। तो बिहार के सीएम है नीतीश कुमार, इन्होंने पटना के अंदर भारत के पहले डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया। ये 30 करोड़ रुपए की लागत से बना ये जो राष्ट्रीय डॉल्फिन रिसर्च सेंटर है, किस कितनी लागत से? 30 करोड़ रुपए की लागत से बना है। पटना यूनिवर्सिटी कैंपस में गंगा किनारे बनाया गया है। जो ये राष्ट्रीय जो डॉल्फिन रिसर्च सेंटर है ये पटना यूनिवर्सिटी में क्या है, गंगा नदी के किनारे बनाया गया। जो स्टूडेंट्स और रिसर्चर्स को मीठे पानी की डॉल्फिन और विशेष रूप से गंगा में पाए जाने वाली डॉल्फिन के व्यवहार को समझने में मदद करेगा। वहां पर एक यूनिवर्सिटी है, उन यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट है उनके लिए ये मीठे पानी की डॉल्फिन है, वहां पर ये पहली जो अनुसंधान केंद्र वहां पर है उद्घाटन इसका किया गया। हाल ही में दुनिया की पहली world first first jet suit race का आयोजन किस शहर में हुआ है? हाल ही में दुनिया की पहली world first jet suit race का आयोजन किस शहर में हुआ? इसका आयोजन हुआ है दुबई के अंदर। कहां पर हुआ है? दुबई के अंदर इसका आयोजन किया गया। ये आप पहले तस्वीर में देखो, इस प्रकार होता है ये world first jute jet suit race का आयोजन। ये तस्वीर में आप देख सकते हो, इस तरह ये जो व्यक्ति होता है हवा के अंदर इस प्रकार उड़ते हैं, तो इसलिए कहां पर इसका आयोजन किया गया? दुबई के अंदर। तो दुबई में पहली जेट सूट दौड़ आयोजित की गई। दौड़ होती है एक प्रकार की ये। इसमें दुबई स्पोर्ट्स काउंसिल के सहयोग से ग्रेविटी इंडस्ट्रीज द्वारा आयोजित इस अभूतपूर्व प्रतियोगिता में हाथों और पीठ पर जेट इंजन से लैस पायलटों ने वास्तविक जीवन के लौह पुरुष की तरह प्रदर्शन है कि इसमें सबसे ज्यादा जो प्रतियोगिता है उसके अंदर हाथों और पीठ पर सबसे ज्यादा इसका आयोजन किया गया है। किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की घोषणा की है? किस राज्य सरकार ने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना की शुरुआत की? तो ये की है हिमाचल प्रदेश की सरकार। कौन है हिमाचल प्रदेश के सीएम है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। कौन है? सुक्खू के नाम से है सुखविंदर सिंह सुक्खू। उन्होंने इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि की योजना शुरुआत की है।
तो सुखविंदर सिंह सुक्खू ने 18 से 60 वर्ष की आयु की महिलाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए बनाई गई योजना इंदिरा गांधी प्यारी बहना सुख सम्मान निधि योजना का अनावरण किया है। किसके लिए ये 18 से लेकर जो 60 वर्ष की आयु की जो महिलाएं हैं उनके लिए योजना स्टार्ट की गई है। अगला क्वेश्चन देखो आपके सामने, हाल ही में टाइगर वुड्स को बॉब जोन्स पुरस्कार प्राप्त करने के लिए चुना गया, इनका संबंध किस खेल से है? सबसे पहले आप तस्वीर में देखो, ये है टाइगर वुड्स और इनको मिला है बॉब जोन्स पुरस्कार। तो ये प्राप्त करने के लिए उनको चुना गया और इनका संबंध है किस खेल से? गोल्फर के खिलाड़ी। किसके खिलाड़ी हैं? गोल्फर के ये खिलाड़ी हैं टाइगर वुड्स है और इनको अभी बॉब जोन्स पुरस्कार के लिए चुना गया है। देखो ये है महान गोल्फर टाइगर वुड्स को बॉब जोन्स पुरस्कार प्राप्त करने के लिए चुना गया, जो यूनाइटेड स्टेट्स गोल्फ एसोसिएशन द्वारा दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। ये किसके द्वारा दिया जाता है? जो ये यूनाइटेड स्टेट्स गोल्फ जो एसोसिएशन है उसके द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। तो अब की बार है महान जो गोल्फर खिलाड़ी है टाइगर वुड्स है, उनको ये अवार्ड दिया गया है। हाल ही में पहली एशियाई रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन 4 से 9 मार्च 2024 तक किस शहर में किया जा रहा है? तो अभी वर्तमान में भी इसका आयोजन हो रहा है। देखो ये तस्वीर में इस प्रकार नदियों में ये किश्तियों में से प्रकार आप होता है चैंपियनशिप होती है, इस प्रकार भी कौन आगे निकलेगा, ठीक है। तो ये पहली एशियाई रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का आयोजन 4 से 9 मार्च तक किया जा रहा है हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में। ऑप्शन नंबर 1 कहाँ पर किया जा रहा है? शिमला के अंदर इसका आयोजन किया जा रहा है। कब से? 4 से 9 मार्च के बीच। तो ये शिमला का सुंदर शहर है शिमला, तो इसमें पहली एशियाई रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप का केंद्र मंच ये बन गया। आधिकारिक तौर पर 4 मार्च 2024 को मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू द्वारा इसको खोला गया था। इस चैंपियनशिप की शुरुआत की गई थी 4 मार्च को। ये 4 से 9 मार्च 2024 तक है। सुन्नी क्षेत्र में बसंतपुर के पास सतलुज नदी पर इसका आयोजन किया जा रहा है। ये चैंपियनशिप है ना, ये कहाँ पर चल रही है? सुन्नी क्षेत्र में बसंतपुर के पास सतलुज नदी पर इस चैंपियनशिप का आयोजन हो रहा है। हाल ही में किस अभिनेत्री को स्लाइस की नई ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करने की घोषणा की है? तो आपको पता है धीरे धीरे गर्मी का मौसम आ रहा है और गर्मी के लिए क्या जरूरी है? स्लाइस यानी कि आम जरूरी है। आम का अपने जूस पीते हैं ना बना बना के, जैसे घर पर भी बनाते हैं कई वगैरह अपने जाते हैं गर्मियों के अंदर यात्रा पर रहते हैं तो वहीं पर भी अपने जो है आम का वगैरह जूस वगैरह पीते हैं। तो उसके लिए किस अभिनेत्री को स्लाइस, स्लाइस तो आप जानते ही हो, तस्वीर में देखो ये स्लाइस की बोतल होती है, तो इसके लिए इसकी नई ब्रांड एम्बेसडर बन गई नयनतारा। ऑप्शन नंबर डी कौन बन गई? नयनतारा है और ये अब ये स्लाइस की नई ब्रांड एम्बेसडर बन गई है।
ये है लोकप्रिय आम के स्वाद वाले पेय स्लाइस ने हाल ही में प्रशंसित अभिनेत्री नयनतारा को अपना नवीनतम ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करने की घोषणा की है। तो स्लाइस की नई ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गई? नयनतारा बन गई है। ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स के मुताबिक दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? अभी ताजा रिपोर्ट आई है इसकी भाई। तो ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स के मुताबिक अब दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए जेफ बेजोस। ऑप्शन नंबर एक कौन बन गए? जेफ बेजोस। ये अमेज़न जो कंपनी के मालिक हैं जेफ बेजोस, और ये अब दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। ये इधर वाले देखो, ये है जेफ बेजोस, और ये आप साथ में देख रहे हो ना ये, तो ये है एलन मस्क, तो ये अब की बार पीछे रह गए और जेफ बेजोस ये सबसे टॉप पर है चले गए। तो अमीरों की सूची में टेस्ला के मालिक है एलन मस्क दूसरे नंबर पर है, खिसक गए। ब्लूमबर्ग बिलियनर्स इंडेक्स के मुताबिक अमेज़न के मालिक है जेफ बेजोस अब दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए। तो दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति जेफ बेजोस बन गए। दो नंबर पे आगे एलन मस्क है। टेस्ला के शेयरों में गिरावट के कारण मस्क की संपत्ति कम हुई है। टेस्ला में शेयरों की अगर गिराव गिरावट आ गई वहां पर, जिस कारण ये दूसरे नंबर पर है पहुंच चुकी है। ये जैसा आपको बताया जो शेयर बाजार होते हैं इसमें अगर कम ज्यादा गिरावट आ जाती है तो भी जो है ऊपर नीचे हो जाते हैं। किस केंद्रीय मंत्री ने नेवल वॉर कॉलेज गोवा में चोल भवन का उद्घाटन किया? तो ये अपने रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह हैं। ये तस्वीर में आप देख सकते हो, देखो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा नेवल वॉर कॉलेज यानी कि नेवल वॉर कॉलेज गोवा के अंदर उन्होंने चोल भवन का उद्घाटन किया है। यानी कि चोल साम्राज्य पहले होता था ना गोवा के अंदर, वहां पर। तो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 5 मार्च 2024 को नेवल वॉर कॉलेज यानी कि एनडब्ल्यूसी गोवा में नए प्रशासनिक और प्रशिक्षण भवन का उद्घाटन किया है। तो नए प्रशासनिक और भवन का उद्घाटन किया। यहाँ पर चोल नाम की आधुनिक इमारत और प्राचीन भारत के चोल राजवंश के शक्तिशाली समुद्री साम्राज्य को श्रद्धांजलि अर्पित देती है। तो यहाँ पर चोल जो सबसे पहले आपको प्राचीन समय में भारत के चोल राजवंश था ना उस समय, तो वहां पर चोल नाम की एक आधुनिक इमारत पर उद्घाटन किया गया है। हाल ही में तामस सुलियोक किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? हाल ही में तामस सुलियोक किस देश के नए राष्ट्रपति बने? तो ये बन चुके हैं हंगरी के। किसके बन गए? ये तस्वीर में आप देख सकते हो, हंगरी के नए राष्ट्रपति बने हैं। तो ये विवादास्पद समाधान पर पिछले प्रमुख के इस्तीफे के बाद में हंगरी की संसद ने तामस सुलियोक को नया राष्ट्रपति नियुक्त कर दिया। इतना ही आपको याद रखना है कि हंगरी के नए राष्ट्रपति कौन बन गए? तामस सुलियोक बन गए हैं।
अब आपको एक पॉइंट याद रखना है कि कटक, कटक कहां पर है? उड़ीसा। तो कटक में उड़ीसा, उड़ीसा के अंदर है कटक, वहां की चांदी है तारकसी, उसको मिला है जीआई टैग है। तो ये कटक की प्रसिद्ध चांदी तारकसी को भौगोलिक उपदर्शन यानी कि जीआई टैग है दिया गया है। तस्वीर में देखो कितना गजब यानी कि आलीशान शानदार आपको दिखाई दे रहा होगा। ऐसे बतख के समान ये तारकसी यानी कि चांदी से बनी तारकसी है और इसको ये कहाँ की है? कटक उड़ीसा की। कहाँ की है? कटक उड़ीसा की है और इसको अभी हाल में जीआई टैग दिया गया है। ये टेलीग्राम ग्रुप है अपना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम का लिंक है, या आप टेलीग्राम पे PRATAP CLASSES सर्च करोगे तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो। कोई सूचना आती है, कोई लिंक आ गया, कोई नोटिफिकेशन आ गया, सब आपको टेलीग्राम पर सूचना मिलती है। पिछले वीडियो क्वेश्चन क्या था, भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास समुद्र लक्ष्मण अभ्यास 28 फरवरी से 2 मार्च तक कहाँ किसके बीच आयोजित हुआ? तो ये हुआ था भारत और मलेशिया के बीच में। कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ है विशाखापट्टनम के अंदर है, 28 फरवरी से लेकर 2 मार्च के बीच में। बहुत सारे विद्यार्थियों ने बड़े शानदार तरीके से जवाब दिए थे, उन सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। और अब देखो क्वेश्चन फॉर you, हाल ही में विकसित भारत संकल्प यात्रा में कौन सा राज्य देश में प्रथम स्थान पर रहा? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये थी आज की अपनी बढ़िया तरीके से क्लास। बाकी आपको लगातार एलडीसी वगैरह है, इसके अंदर भी स्पेशल भारत और राजस्थान का करंट दिया जा रहा है और इसके अलावा स्कूल फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता है, 2023 की Current affairs की टेस्ट सीरीज है। बाकी आपको ऑनलाइन वार्षिक करंट की टेस्ट सीरीज चल रही है। तो सारे विद्यार्थी एक बार वीडियो को ज्यादा से लाइक शेयर करेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।